madhya pradesh की पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती ने शराबबंदी को लेकर मुद्दा उठाया है। तब से ही शिवराज सरकार की मुसीबतें बढ़ती नजर आ रही हैं। बता दें कि ऐसा ही एक बयान शिवराज सरकार में मंत्री उषा ठाकुर ने दिया है। मंत्री जी ने शराबबंदी पक मोर्चा खोल दिया है, जिसके बाद इस मुद्दे को फिर से हवा मिल गई है। दरअसल आपको पूरा मामला बता दें कि उषा ठाकुर ने ग्वालियर में शराबबंदी को लेकर पत्रकारों को अजीबोगरीब बयान दिया है। उषा ठाकुर ने कहा कि जिन राज्यों में शराबबंदी हुई वहां लोगों की और दुर्गति हो गई है। शराबबंदी होने के बाद भी शराब ब्लैक मार्केटिंग के जरिए पीने वाले लोगों तक पहुंच ही जाती है। कोई व्यक्ति यदि शराब नहीं पीता है तो उसको कोई ज़बरदस्ती नहीं पिला सकता है। ऐसे में हमें सबसे पहले लोगों के मन और मानस को बदलना ज़रूरी है। बता दें कि madhya pradesh में शराबबंदी की मांग को लेकर पूर्व मुख्यमंत्री उमा भारती लगातार आवाज़ उठा रही हैं। हाल ही में उन्होंने राजधानी भोपाल की एक शराब दुकान में घुसकर पत्थर फेंका था। दरअसल वह अपने समर्थकों के साथ BHEL इलाके के आज़ाद नगर की शराब दुकान पहुंचकर तोड़फोड़ की थी। इसका वीडियो भी खूब viral हुआ था।